हाँ जी, सत श्री अकाल सारिया नू। जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं और मैंने आते के साथ ही सत श्री अकाल किया तो आप लोग समझ गए होंगे कि आज मैं Notification के बारे में जो बात करूंगा वो PSTET की जो Notification अभी आई है, ऐसे बच्चे जिनका टेंथ में सब्जेक्ट पंजाबी रहा हो तो वो सारे के सारे PSTET में अप्लाई कर सकते हैं। मेरे साथ में है शिवम सर। मैं और शिवम सर आपको बताएंगे कि PSTET कौन-कौन भर सकता है और इसमें कौन-कौन मतलब से सब्जेक्ट आप लोगों के पूछे जा रहे हैं।
नमस्कार प्यारे बच्चों।
बाकी सर हम इसमें एक डिस्कशन ये भी करेंगे कि ये CTET से कैसे सिमिलर है हमारा।
हाँ, क्योंकि PSTET versus CTET एक, हाँ ये भी कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि सर एक चीज़ है, मैंने मतलब देखा है कि बहुत सारे बच्चे हमारे ऐसे हैं कि वो टेंथ क्लास में उनके पास पंजाबी तो होती है लेकिन हिंदी भी होती है, तो जिसके साथ वो CTET को अप्लाई करते हैं और CTET भर के ना, और अब उनको एक अपॉर्चुनिटी मिली है कि ऐसे बच्चों को जिनकी टेंथ क्लास में जिनके पास प-, पंजाबी सब्जेक्ट रहा होगा तो वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी जी जी। हाँ। जी। हाँ जी सर, बिल्कुल।
तो एक बार मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो हमारा PSTET का exam है सर, इसके अंदर भी जो क्वेश्चंस है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही है CTET की तरह।
चार ही ऑप्शन हो
बिल्कुल चार ही ऑप्शन इसके अंदर आपके होंगे। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो नेगेटिव मार्किंग के लिए इन्होंने मना किया हुआ है कि PSTET में जो हमारी है और नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है।
CTET के जैसा यहाँ तक तो बिल्कुल ये सब ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसके अलावा
उसके बाद सर जैसा CTET में paper 1 paper 2 होता है तो वैसे ही paper 1 paper 2 यहाँ पर है आप लोगों का। और मतलब paper 1 जो है वो प्राइमरी के लिए,
जी, और टू टीजीटी के लिए इन्होंने छह से आठ का नाम टीजीटी दिया हुआ है कि भाई टीजीटी उसमें बोल दिया।
टू बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, तो यहाँ पर जो सिक्स टू एट है वो टीजीटी के लिए हमारा हो गया। उसके बाद जब हम बात करते हैं तो पहले प्राइमरी स्टेज पे जो हमारा पेपर है उसकी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर कोई पर्सन ऐसा है जो दोनों के लिए एलिजिबल है, paper 1 और paper 2 के लिए, तो वो दोनों पेपर के लिए अप्लाई कर सकता है, जैसे CTET में करते हैं सेम उसी तरह।
जी। हम्म। हाँ, अगर एलिजिबल है तो आप कर सकते हैं इजी।
बिल्कुल, मैं बार बार CTET का नाम इसलिए ले रहा हूं क्योंकि वो सेंट्रल लेवल पे है, उसको लगभग सभी लोग भरते हैं और क्या-क्या सिमिलरिटी है हमारी उन पर भी हम यहाँ पे डिस्कशन कर रहे हैं।
हम्म।
तो सबसे पहले हमारा सर प्राइमरी का क्या पैटर्न होगा वो एक बार आप बच्चों को बताइएगा।
जी सर, पैटर्न बिल्कुल CTET के जैसा है, बस एक जगह परिवर्तन है। डेढ़ घंटे का पेपर, सॉरी ढाई घंटे का पेपर वहां भी होता है, यहाँ भी होगा।
बिल्कुल।
150 प्रश्न आएंगे, एक प्रश्न एक नंबर का है, निगेटिव मार्किंग नहीं है।
बिल्कुल।
लैंग्वेज दो होती है, वहां भी यहाँ भी, बस वहां क्या सर, पहली लैंग्वेज दूसरी लैंग्वेज में आप चूज कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है, कई सारे ऑप्शन होते हैं जो हमारी बाईस भाषाएं हैं।
बिल्कुल,
यहाँ पर क्या है सर, यहाँ पर लैंग्वेज वन आपको पंजाबी ही लेनी होगी और लैंग्वेज टू इंग्लिश ही लेनी होगी, ना तो इसमें हिंदी चलेगी, ना संस्कृत, ना असमिया, ना बंगला, कोई भी भाषा नहीं चलेगी।
कोई मतलब यहाँ पे हमें लैंग्वेज का ऑप्शन हमारे पास में नहीं है।
जी नहीं है, हाँ
फर्स्ट लैंग्वेज पंजाबी और सेकंड लैंग्वेज जो होगी ਤੁਹਾਡੀ वो इंग्लिश होने वाली है।
इंग्लिश। हम्म, लेकिन आपको जो ਤੁਹਾਡੀ बोलना था पंजाबी पर बोलना था।
अच्छा अच्छा, कोई नहीं सर,
<laughs> ठीक है। और फिर मैथ्स है सर, वही आपका तीस नंबर का मैथ्स आएगा, ईवीएस एनवायरमेंटल स्टडीज तीस नंबर है, और सीडीपी जो सबसे ऊपर है वो आपका तीस नंबर है।
तीस नंबर है तो
तो सेम है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लैंग्वेज का डिफरेंस है। बाकी सारी चीज़ें सर इसमें वही हैं जो CTET में होती हैं, कि प्रश्नों का स्तर वही होगा, जो एक से पाँच के लिए मतलब बच्चे की उम्र जब छः से ग्यारह साल की उम्र होती है, उस उम्र के हिसाब से बच्चे के जो भी प्रश्न है, जो भी बच्चे के अधिगम में, शिक्षण में बाधाएं आती हैं, और जो बाधाएं नहीं कह सकते सर, जो टारगेट्स आते हैं, वो ही हमारा Syllabus इसका होने वाला है।
अच्छा सर, बच्चों में एक कंफ्यूजन यहाँ पे हो सकता है कि सर कंटेंट पूछा जाएगा कि पैडागोजी पूछी जाएगी।
जी सर। हम्म।
तो जैसा सीटेट में होता है पंद्रह नंबर का कंटेंट होता है, पंद्रह नंबर की पैडागोजी होती है।
जी जी जी।
तो यहाँ पर क्या है कि साफ साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो हमारी मतलब चीजें हैं, ठीक है ना, कि आपका जैसे मैं लैंग्वेज की बात करूं जो हमारी इंग्लिश लैंग्वेज है, तो वहां पर क्या होगा कि कंटेंट तो है ही है, लेकिन इन्होंने साफ साफ दिया गया कि pedagogy of language development would cover 45 to 50 percent, मतलब वही तेरह से पंद्रह क्वेश्चन जो है आप लोगों के यहाँ पर वो पैडागोजी के होने वाले हैं। तो कुल मिलाकर के कंटेंट, हाँ बिल्कुल, कंटेंट और पैडागोजी दोनों चीजें यहाँ पर आपकी पूछी जाएंगी।
आधा आधा हम मान के मान के चल सकते हैं।
इसी में जब हम आगे चलेंगे,
लेकिन सर मैथमेटिक्स और एनवायरनमेंट ईवीएस में ये जो अनुपात बदला हुआ है 25 से 30 परसेंट जो है पेडागोजिकल आइटम्स इन्होंने दिए हुए।
हाँ बिल्कुल वही वही तो यहां पर देखिएगा, मतलब अगर इंग्लिश के लिए हम बात कर रहे थे तो 45 से 50 परसेंट आपकी पैडागोजी थी, लेकिन वही मैथ और ईवीएस के लिए जब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं तो वो आपका लगभग 25 से 30 परसेंट जो है वो आपकी पैडागोजी है और बाकी आपका पूरा का पूरा जो है वो कंटेंट है, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को जो है यहाँ पे क्या रखनी है, ध्यान में रख लेनी है, ठीक। बाकी अगर हम इसको सीडीपी के लिए जैसे हम देखते हैं तो यहाँ पर सर आपको बता भी रहे हैं कि वहां पे सेवेंटी थर्टी का रेशो है, तो मतलब वो रेशो जो है अलग है। बट एक बात सर जैसे मैं बता दूं, अब हम किसी भी चीज की जब तैयारी कर रहे हैं तो हम चाहे पांच नंबर के लिए करें या पंद्रह नंबर के लिए, पढ़ना तो पूरा ही होता है।
जी। पढ़ना तो सर पूरा ही होता है। हाँ बिल्कुल सीधी बात।
तो वो खैर अब मैटर नहीं करेगा कि पांच क्वेश्चन आएंगे कि पंद्रह आएंगे, क्योंकि पढ़ना आपको पूरा ही Syllabus पड़ेगा।
ये तो सर वही मृग तृष्णा वाली बात है कि हमारे सामने मरीचिका डाल दी गई है, लेकिन हमें पढ़ना तो सर सारा ही होगा।
बिल्कुल। उसी के बाद जब हम यहाँ पे बात करेंगे तो नीचे Syllabus है, Syllabus के बारे में भी, भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले पेपर टू जो हमारा है, जो सिक्स टू एट वाला है, उसमें हमारी क्या क्या चीजें पूछी जा रही हैं, तो एक बार सर बताइएगा।
सेम टू सेम है सर, दोनों लैंग्वेजेस हैं, हिंदी पंजाबी और इंग्लिश है। पहली लैंग्वेज पंजाबी, दूसरी इंग्लिश। तीस नंबर की आपके सामने सीडीपी आएगी, लेकिन सर बाकी जो साठ नंबर बचे वही सीटेट वाला उन्होंने हिसाब दिया कि साठ नंबर में आपके जो है, अगर आप मैथ्स के लिए हैं तो आपका मैथ्स एंड साइंस आएगी, और अगर आप दूसरे पोर्शन के लिए हैं एसएसटी के लिए तो आपकी एसएसटी आएगी इसमें, ठीक है।
एसएसटी मतलब नब्बे नंबर यहाँ पर भी सेम है सीटेट की तरह, सीडीपी थर्टी हमारा और दोनों लैंग्वेज जो है सिक्सटी, तो वो नाइन्टी मार्क्स हमारे बिल्कुल सेम है। उसके बाद जो बचे सिक्सटी हैं, अगर आप मैथ साइंस स्ट्रीम है आपकी तो मैथ साइंस के सिक्सटी क्वेश्चन आएंगे, और अगर आपके पास में एसएसटी है तो आप एसएसटी जो है आ, के साठ क्वेश्चन आप लोगों को करने होंगे। अब यहाँ पर भी थोड़ा सा जब हम देखेंगे तो सीडीपी का जो है वही यहाँ पर रेशो है, सेवेंटी थर्टी वाला रेशो है कंटेंट और पेडागोजी का।
स्टैंडर्ड पेपर का
पंजाबी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज आपका सेम, जो भी अभी हमने पेपर वन के लिए डिस्कस किया था।
उसके बाद जब हम यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि मैथ साइंस के बारे में जब हम बात करेंगे तो 60 नंबर में, और 60 नंबर में वही आपका यहाँ पर भी सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट कॉन्टेंट है, बाकी आपकी पैडागोजी और सेम आपका एसएसटी के लिए यहाँ पर आप लोगों का दिया हुआ है। जो चीजें होंगी आपकी, मतलब ये इनका जो लेवल होगा वो एनसीईआरटी आपकी सिक्स टू एट वाला लेवल यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है।
ये सर अब ये सारा Syllabus है, टॉपिक वाइज Syllabus.
बिल्कुल। हाँ। अब इसमें क्या है कि जो आपका Syllabus है तो आपको जो ये Notification है नीचे हम लगवा देंगे, इसमें सारे टॉपिक आपके ना डिटेल में दिए गए हैं। हालांकि अभी आपके लिए एक अलग अलग सेशन होगा, सीडीपी का Syllabus एक अलग डिस्कशन होगा आप लोगों के लिए, पंजाबी का एक अलग डिस्कशन हम करेंगे और इंग्लिश का अलग डिस्कशन करेंगे, और बाकी जो सब्जेक्ट हमारे ईवीएस, मैथ और सोशल साइंस वगैरह हैं तो उनका भी हम डिस्कशन यहाँ पर अलग अलग करेंगे।
अच्छा, मैंने मोटे मोटे तौर पर सर ये देखा, इसमें ना वही लगभग लगभग Syllabus है जो कि सी टेट का।
हाँ, मतलब वही चीजें हैं, वही टॉपिक हैं और सारी की सारी चीजें वही हैं जो सीटेट में आप लोगों की पूछी जा रही हैं। जैसे हिंदी तो इसमें है नहीं तो सर को आ, क्या कहते हैं हिंदी नहीं, लेकिन जैसे मैं एनवायरनमेंट की बात बताऊं, मैं ईवीएस की आपको बात बताऊं तो फैमिली एंड फ्रेंड आप सीटेट की Notification उठाना तो उसमें भी आप देखोगे relationship, work, play, animal, plant, ये सब थीम और सब थीम जो है इसी के अंदर आप लोगों को मिलेंगी। Food, shelter, water, travel, things we make and do, मतलब आप ये मान के चलिएगा कि एक भी टॉपिक चेंज नहीं है यहां पर। और पेडागोजी में भी आपके वही सारे के सारे टॉपिक हैं जो सी टेट में पूछे जा रहे हैं, तो लगभग लगभग सिमिलर हैं। और मैं इसका एक डिटेल सेशन भी आप लोगों के लिए करूंगा। तो यहां पर वही सारी चीजें हैं कि जो Syllabus है वो हमारा साथियों लगभग लगभग सेम है। और आज से आपके फॉर्म जो है अप्लाई होना शुरू हो गए हैं, तो अगर आपने अभी तक अप्लाई नहीं किया है तो आप जो भी एलिजिबल हैं, जिनके पास टेंथ में क्या कहते हैं सन आपकी जो पंजाबी लैंग्वेज है, तो पंजाबी लैंग्वेज वाले इसको अप्लाई कर सकते हैं, जहां पर मैं इसके बारे में बात कर रहा हूं। पूरा Syllabus इसमें पीछे दिया हुआ है और सारी की सारी चीजें इसमें पीछे जो है वो बताई गई हैं।
Syllabus दिया है सर टॉपिक वाइज।
तो ये हमारे द्वारा दी गई जानकारी थी। अगर उसके अलावा आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे फ़ोन भी कर सकते हैं, ठीक है। और आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम है आप नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, ज़रूरत होगी तो हम उस पर भी आप लोगों के लिए वीडियो लेकर के आएंगे।
जी बिल्कुल सर।
तो प्यारे साथियों, मिलेंगे फिर हम अगले सेशन में, तब तक के लिए tata bye bye, take care. और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि क्लासेज आपकी ऑलरेडी चल ही रही हैं। जय हिंद, जय भारत।